यस विद्यार्थियों, एक बार फिर आपका स्वागत है प्रकाश क्लासेस में। मैं रविंद्र गंगवार आज लेकर आया हूं कि प्रयोगात्मक परीक्षा में या प्रैक्टिकल में हम अच्छे अंक कैसे प्राप्त करें, कौन सी कला हमारे पास होनी चाहिए, हम क्या करें, कौन सी वो अच्छी बातें हैं जिनसे हमें बीएड के प्रैक्टिकल में अच्छे मार्क्स मिल सकते हैं। इन सारी बातों को जानने के लिए आप हमसे जुड़े रहिएगा, हम इन्हीं पर चर्चा करेंगे। इससे पिछले वीडियो में हमने आपको बताया था कि बीएड के प्रैक्टिकल से संबंधित कौन कौन सी फाइल्स तैयार करेंगे और किस प्रकार से तैयार करेंगे। अगर किसी ने वो वीडियो हमारी ना देखी हो तो उसे देख लीजिएगा। और इस वीडियो में हम अब केवल आपसे बात करेंगे कि हम अच्छे अंक कैसे प्राप्त करें, बीएड में टीचिंग कैसे करें और हम अपना वाइवा किस प्रकार से दें। क्योंकि आपकी कोई सी भी यूनिवर्सिटी हो, हर एक यूनिवर्सिटी में बीएड सेकेंड ईयर में आपका डेमो ज़रूर होता है, आपको टीचिंग ज़रूर करनी पड़ती है। बगैर टीचिंग के हम बीएड का प्रैक्टिकल नहीं दे पाते हैं या बीएड के प्रैक्टिकल में सफल नहीं हो पाते हैं। तो ये आपका टीचिंग की डिग्री है, तो इसमें आपको डेमो देना बहुत ज़रूरी है। और डेमो देते वक्त बहुत से सारे बच्चे हड़बड़ा जाते हैं या कॉन्फिडेंस उनका लूज हो जाता है, तो आप अपना कॉन्फिडेंस किस प्रकार से बनाए रखेंगे, इन सारी बातों पर हम चर्चा करेंगे इस वीडियो में। तो इस वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहिएगा। देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं कुछ खास बिंदुओं की। कौन कौन से वो खास बिंदु हैं जिन पर हम चर्चा करेंगे। तो ये बीएड का प्रैक्टिकल है, इसमें हम एक टाइमिंग का बहुत ध्यान रखेंगे, समय का। दूसरा फाइल वर्क जितना है वो सब पूर्ण करेंगे। वेशभूषा यानी कि यूनिफॉर्म, हमारी ड्रेस, ये कंप्लीट होना चाहिए। अगला बिंदु है हमारा लेसन प्लान, एल पी लिखा हुआ है लेसन प्लान, पाठ्य योजना जो हम तैयार करते हैं वो पाठ्य योजना हमारी तैयार होनी चाहिए। फिर है हमारा टॉपिक, उस पाठ्य योजना में हम कौन सा टॉपिक लें और कैसा टॉपिक लें, इस पर हम चर्चा करेंगे। फिर तैयारी हमें करनी चाहिए और किस प्रकार से तैयारी करनी चाहिए, इस पर चर्चा करेंगे। एक बिंदु है हमारा आत्मविश्वास यानी कि कॉन्फिडेंस हमारा किस प्रकार से बना रहे, इस पर भी हम बात करेंगे आपसे। फिर डेमो हम किस प्रकार से देंगे यानी कि जो हम शिक्षण करेंगे वो शिक्षण हम किस प्रकार से करेंगे, हम इस पर भी बातचीत करेंगे। फिर शिक्षण के अंतर्गत क्या क्या चीज़ें आएंगी हम उन पर बात करेंगे, जैसे कि ब्लैक बोर्ड एंट्रीज है, हम आपका प्रदर्शन डेमोन्स्ट्रेशन कैसे करेंगे और साक्षात्कार हम कैसे देंगे देंगे। और सबसे लास्ट बिंदु और हंसने वाला बिंदु है, अगर ये कुछ भी ना हो तो हम क्या करेंगे, हम इस पर भी बात करेंगे, इसमें भी बताएंगे आपको। तो देखिएगा क्या होगा इस वीडियो में और कैसे करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं टाइमिंग की। देखिए भाई, ये सबसे टीचिंग में या आप किसी भी व्यवसाय में जाते हैं, कोई भी आप काम करते हैं, सबसे पहला बिंदु होता है उसकी टाइमिंग। हम हर एक जगह टाइम से पहुंचेंगे तभी हम सफल हो पाएंगे। हमारी ट्रेन अगर आठ बजे, हम आठ बज के पाँच मिनट पे पहुंचेंगे तो ट्रेन हमारी छूट जाएगी। तो बिल्कुल सही बात है, अगर हम टाइम से नहीं पहुंचेंगे तो क्या होगा, हमें डर लगा रहेगा, अरे हम लेट हो गए, अब हम जाएंगे डांट पड़ेगी या हमारा प्रैक्टिकल हो पाएगा नहीं हो पाएगा, पचास बातें होती हैं। तो इसके लिए हम क्या करें, जो भी आपको कॉलेज से या यूनिवर्सिटी से आपको जो भी समय दिया जाए, आप अपने समय से पहुँचें। ये टाइमिंग की बात हो गई, बहुत ध्यान रखें इसका।
दूसरी बात है फाइल वर्क। हमने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि कौन कौन सी फाइल्स बननी है, फर्स्ट ईयर में कौन सी बननी है और सेकंड ईयर में कौन सी बननी है, तो वो पिछला वीडियो आप देख लीजिएगा। फाइल बनाने का तरीका कैसे बनाएंगे वो सारी चीज़ हमने बनाई है और फाइल वर्क अपना ज़रूर कंप्लीट करके ले जाएँ, ठीक है। जो फाइल जैसे बताई गई है उसी प्रकार से बनाएं। मान लीजिएगा किसी ने फाइल तैयार नहीं की, कल उसका प्रैक्टिकल है, वाइवा है, तो भाई ज़रूर उसमें भले दो दो पेज आप फाइल में तैयार करो, लेकिन अपनी फाइल ज़रूर तैयार कर लो, जिससे कि एग्जामिनर पर एक अच्छा प्रभाव पड़ता है। तीसरी चीज़ है वेशभूषा, यूनिफॉर्म, ड्रेस हमारी। भाई ये टीचिंग प्रोफेशनल आपका कोर्स है और इसे करने के लिए बहुत ध्यान दिया जाता है, क्योंकि बच्चा हमारी सारी एक्टिविटी को नोट करता है, तो इसलिए हमें यूनिफॉर्म बहुत ज़रूरी है, वेशभूषा बहुत ज़रूरी है। तो जो आपके कॉलेज की ड्रेस हो, जो महाविद्यालय की या यूनिवर्सिटी की आपकी ड्रेस हो, उस ड्रेस को पहनकर ज़रूर जाएँ और फुल यूनिफॉर्म में जाएँ। आपका अगर I card मिला हुआ है, I card लेकर जाएं, अपना एडमिट कार्ड लेकर जाएं और यूनिफॉर्म विद शूज वगैरह अपने सब पहन कर जाएं। ये एग्जामिनर पर एक अच्छा प्रभाव छोड़ता है। आप ऐसे ही चले गए, पता लगा जीन्स और टी शर्ट में आप चले गए और वाइवा देने चले गए या प्रैक्टिकल देने चले गए, तो एग्जामिनर पर बहुत बुरा इसका प्रभाव पड़ता है। तो ये पूरी यूनिफॉर्म में आप जाएँ। आगे हम बात करते हैं लेसन प्लान की। लेसन प्लान हम कैसे बनाएंगे और लेसन प्लान में क्या बनाएंगे, कौन सा टॉपिक लेंगे, ये सारी चीज़ें हम कैसे करेंगे। देखो, इस पर हम चर्चा करते हैं कि लेसन प्लान बनाने का तरीका जो भी आपके कॉलेज में, आपके महाविद्यालय में या यूनिवर्सिटी में बताया गया है, आप उसी हिसाब से अपना लेसन प्लान तैयार कर दीजिएगा। चाहे वो <clears throat> वो हर्बर्ट वाला हो, हर्बर्ट पंचपदीय प्रणाली हो, या जिस प्रकार से आपको बताया गया उस प्रकार से तैयार करेंगे। टॉपिक हम कौन सा लेंगे, देखिए आप किसी की आ, कहने का मतलब नकल मत कीजिएगा कि इसने अगर मान लीजिएगा अम्ल और क्षार का टॉपिक लिया तो हम भी अम्ल और क्षार का ही टॉपिक लेंगे, ऐसा बिल्कुल मत कीजिएगा। या इसने विज्ञान में ऊर्जा पढ़ाई है तो हम भी ऊर्जा पढ़ाएंगे, ऐसा बिल्कुल मत कीजिएगा। आपको जो टॉपिक अच्छा लगता हो, जिसमें आपकी रुचि हो, आप उस पर प्लान बना लीजिएगा जिस पे आपका फुल कॉन्फिडेंस हो कि इसे हम बहुत अच्छे से पढ़ा सकते हैं, तो आप वो टॉपिक यहाँ पर ले लीजिएगा, किसी की नकल मत कीजिएगा, अपने आप अपनी मर्जी से लीजिएगा। बहुत या ऐसा टॉपिक लीजिएगा जिसमें आपका चार्ट है, मॉडल है या रियल ऑब्जेक्ट कोई हो, वास्तविक वस्तु आप ले जा सकते हो क्लास में। अब मान लो हाथी आप क्लास में नहीं ले जा सकते हो तो उसका वही डायग्राम बना लो, चाहे उसका मॉडल बना लो, ठीक है। लेकिन रियल ऑब्जेक्ट, जैसे आपको सरसों का पौधा पढ़ाना है, बहुत आराम से सरसों का पौधा अगर सीजन चल रही है आपको सरसों का पौधा मिल जाएगा, आप ले जा सकते हो। कोई ऐसी चीज़ जो क्लास में ले जा सकते हो, आपको व्रत पढ़ाना या गोला पढ़ाना, बॉल वगैरह ले जा सकते हो तो बहुत अच्छी बात है, रियल ऑब्जेक्ट आपका हो जाएगा। अगर रियल ऑब्जेक्ट नहीं ले जा सकते हो तो आप चार्ट और मॉडल बना लो, तो ऐसा टॉपिक लो। तैयारी, हम क्या करेंगे, कोई भी हम एग्ज़ाम देने जाते हैं, चाहे वो हमारा रिटन एग्ज़ाम हो या प्रैक्टिकल एग्ज़ाम हो, तैयारी बहुत महत्वपूर्ण है। आप क्या करोगे, आप एक प्रश्न रट लोगे, दो प्रश्न रट लोगे, चार प्रश्न रट लोगे, लेकिन आप पूरी तरह से हर चीज़ नहीं रट सकते हो। तो इसके लिए आपको प्री प्लान बनाना पड़ता है, आपको तैयारी करनी पड़ेगी। आप अधिक अधिक से अधिक तैयारी करके जाइएगा। एग्जामिनर कहाँ से प्रश्न पूछता है ये भी हम बताएंगे। एग्जामिनर आपका जो भी फाइल आपने तैयार की है, ठीक है, कभी कभी क्या होता है कि एग्जामिनर आपसे कहता है जो सबसे अच्छी फाइल हो वो हमें दे दो, तो इसलिए एक फाइल की आपको पूर्णतया जानकारी होनी चाहिए। आपकी नज़र में ये फाइल सबसे अच्छी बनी हुई है और इसके बारे में हमें पूरी जानकारी, आप एग्जामिनर को वही फाइल दीजिएगा, फिर एग्जामिनर आपसे उसी फाइल से पूछेगा, तो आपका रिस्पांस अच्छा जाएगा और आपको अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे। ये चीज़ है। <clears throat> दूसरी, कभी कभी एग्जामिनर होता है, अच्छा आप क्या तैयार करके आए हो, तैयारी में आपसे एग्जामिनर यही पूछ लेता है आप क्या तैयार करके आओ, तो कोई भी ऐसा टॉपिक आप तैयार करके जाइएगा कि हाँ हाँ सर हम ये तैयार करके आए, आप इससे पूछ लीजिएगा, ठीक है। जैसे हम गति तैयार करके आए, सब गति से पूछ लीजिएगा, ये आज हम चतुर्भुज तैयार करके आए, हमसे चतुर्भुज से पूछ लीजिएगा। तो कोई भी ऐसा टॉपिक आप तैयार करके जाइएगा कि एग्जामिनर उससे आपसे पूछ ले तो आप उसका उत्तर दे सको। क्लियर हो गया। तीसरी अगली चीज़ है आत्मविश्वास। देखिए कॉन्फिडेंस आपका लूज नहीं होना चाहिए। आप डेमो देते वक्त तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए। होता क्या है कि हम क्लास में पढ़ा रहे हैं, बहुत अच्छे से पढ़ा रहे हैं, पता लगा एग्जामिनर आ गए तो हम एक साथ हड़बड़ा गए, बिल्कुल नहीं। आपको और ज़्यादा कॉन्फिडेंस के साथ पढ़ाना चाहिए। आप उस समय क्या क्या कर रहे हैं, आप अपने काम को मत बदलिएगा, बिल्कुल नहीं। आप अगर टीचिंग कर रहे हैं, बच्चे को समझा रहे हैं, टीचिंग में आप बच्चे को समझा रहे हैं यानी कि प्रदर्शन कर रहे हैं, तो आप प्रदर्शन ही करते रहिएगा। अगर बच्चों से आप क्वेश्चनिंग कर रहे हैं तो क्वेश्चनिंग ही करते रहिएगा। ऐसा नहीं पहले हम बच्चों से क्वेश्चनिंग कर रहे हैं, जैसे ही एग्जामिनर आया वैसे ही हमने चार टांगा और पढ़ाना स्टार्ट हो गया, बिल्कुल नहीं, ये काम बिल्कुल मत कीजिएगा। आप उसी प्रोसेस में चलते रहिएगा जिसमें चल रहे हैं। अगर आप प्रदर्शन कर रहे हैं तो प्रदर्शन में रहिएगा, आप क्वेश्चनिंग कर रहे हैं क्वेश्चनिंग में रहिएगा, अगर आप बोर्ड साफ कर रहे हैं तो बोर्ड साफ करते रहिएगा, एग्जामिनर आएगा और आप अपना उसी लय में आप पढ़ाते रहिएगा। बिल्कुल आत्मविश्वास आपका लूज नहीं होना चाहिए। सबसे बहुत बड़ी चीज़ है आत्मविश्वास, बिल्कुल नहीं। अगर आप कहीं भूल भी जाते हो तो सामने वाले को ऐसा ना लगे कि आप भूल गए हो। आप क्या करो, उसी चीज़ को उसे छोड़ दो, अगली चीज़ आप शुरू कर दो, बिल्कुल आप रुके ना। तो ये है डेमो की बातें। अब ये डेमो में ये सारी चीज़ें आती हैं, ये सब डेमो में ही है कि आप कैसे पढ़ाएं, कैसे खड़े हों। ब्लैक बोर्ड पर आपका ये पैंतालीस डिग्री का एंगल बनना चाहिए। ऐसे नहीं है कि आप इस पर लिख रहे हैं, अगर बोर्ड पर लिखने का तो आप ऐसे लिख रहे हैं, ये बिल्कुल तरीका गलत है कि बच्चों पर आपकी नज़र नहीं है, बच्चों पर बिल्कुल नज़र होनी चाहिए, ठीक है। तो आप <clears throat> ये डेमो ब्लैक बोर्ड एंट्रीज, अब ब्लैक बोर्ड एंट्रीज में क्या होता है, ये आप बहुत ज़रूरी हैं बीएड में, ये देखी जाती हैं। एग्जामिनर आता है तो सबसे पहले बोर्ड पे नज़र जाती है, देखता है आपने एंट्रीज फिल की है क्या या नहीं की। जैसे आप लेसन प्लान में बनाते हैं, जैसे इधर बनाते हैं दिनांक, ये आपका दिनांक हो गया, ये कक्षा हो गया और ये वर्ग हो गया, ये चीज़ हो गई, ठीक है। इधर आपका क्या होता है, यहाँ डाल दीजिएगा जो भी है, दिनांक ये है, जो जिस डेट में आप पढ़ा रहे हो आपका डेमो हो रहा है, दिनांक आप डाल दीजिएगा, कक्षा डाल दीजिएगा, ईयर्थ है, सेवेंथ है, नाइन्थ है, आप यहाँ लिख दीजिएगा। वर्ग ए बी सी कुछ भी लिख दीजिएगा, या जो इस क्लास में पढ़ा रहे हो वो लिख दीजिएगा। इसके बाद में आता है आपका विषय, उप विषय और प्रकरण। बहुत से लोग प्रकरण नहीं जानते होंगे, बता दें प्रकरण आपका टॉपिक होता है जिस पर बातचीत हो गई थी अभी कि टॉपिक हम कैसे सेलेक्ट करेंगे, तो भाई आपका प्रकरण होता है, उसी को हम प्रकरण। <clears throat> विषय में जैसे मान लीजिएगा आपको विज्ञान पढ़ाना है तो विज्ञान हमारा विषय हो गया। उप विषय में आपका आएगा भाई भौतिक विज्ञान पढ़ा रहे हो, रसायन विज्ञान पढ़ा रहे हो या जीव विज्ञान पढ़ा रहे हो, वो आपका इसमें आ जाएगा। तो ये भौतिक विज्ञान हो गया मान लीजिएगा, ठीक है, भौतिक विज्ञान ये आपका हो गया भौतिक विज्ञान। प्रकरण आपका टॉपिक आ जाएगा यहाँ पर। आप कौन सा टॉपिक पढ़ा रहे हो, उसमें आप गति के प्रकार पढ़ा रहे हो, ऊर्जा पढ़ा रहे हो, न्यूटन के नियम पढ़ा रहे हो, आप जो चीज़ पढ़ा रहे हो वो यहाँ पर लिख दीजिएगा कि हम ऊर्जा पढ़ा रहे हैं। और प्रकरण को या तो अंडरलाइन कर दीजिएगा या इन्वर्टेड कामा में बंद कर दीजिएगा। बहुत ज़रूरी है ये, बहुत इसका इफेक्ट पड़ता है। हाईलाइट इसे जरूर कीजिएगा जिससे कि एग्जामिनर आए उसे पता लग जाए आप ऊर्जा पढ़ा रहे हैं। क्लियर। तो ये आपका ब्लैक बोर्ड एंट्रीज हो गई। इसके बाद में आपका उधर रहेगा उधर रहेगा आपका कालांश कौन सा है, ये इधर नहीं आएगा, इसके आगे पहुंचेगा। मैंने इधर लिख दिया, जगह नहीं थी। तो कालांश आपका कोई सा पहला पीरियड, दूसरा पीरियड, तीसरा, चौथा, जो भी जिस पीरियड में आप पढ़ा रहे हो वो यहाँ लिख दीजिएगा, ठीक है। और समय अवधि, समय अवधि ये आपका ये थर्टी फाइव मिनट होती है, ध्यान रखेंगे कितनी होती है, थर्टी फाइव मिनट। तो ये आपकी ब्लैक बोर्ड एंट्रीज हैं, तीन ये तीन बीच में और दो उधर, ये आपकी टोटल ब्लैक बोर्ड एंट्रीज में आता है। इसे आप जरूर ब्लैक बोर्ड पे फिल कीजिएगा, बगैर इसके आप ऐसे शुरू मत हो जाना कि गए साहब और शुरू हो गए, गलत प्रभाव पड़ेगा एग्जामिनर पे, आपको अच्छे मार्क्स नहीं मिलेंगे। अच्छे मार्क्स लाने के लिए ब्लैक बोर्ड एंट्रीज फिल करना बहुत जरूरी है। श्यामपट्ट प्रविष्टियाँ सब पूर्ण करेंगे। इसके बाद प्रदर्शन, ये सारी बातें प्रदर्शन पे ही हो रही हैं। प्रदर्शन का मतलब है अगर हम देखें तो आपका चार्ट ले गए बना के या मॉडल ले गए बना के या आप रियल ऑब्जेक्ट कोई भी चीज़ ले गए हैं, उसका प्रदर्शन हम कैसे करेंगे। देखिए ऐसा नहीं होना चाहिए, हमने बताया था कि एग्जामिनर आए हम शुरू हो गए लगा के, आपका चार्ट यहाँ पर लगा है और आप उससे समझा रहे हो, समझाते रहिएगा, उसका काम हो जाए आप उसे उतार के रख दीजिएगा, एग्जामिनर को दिख जाएगा चार्ट रखा है। वरना आप कोशिश कीजिएगा कि एग्जामिनर जैसे ही आता है आपके क्लास में एंट्री करता है तो आप अच्छे से जो भी पढ़ा रहे हो वो अच्छे से पढ़ाइएगा। इसके बाद आपका आता है, इन सब के बाद आता है साक्षात्कार, ठीक है। साक्षात्कार में हमें क्या करना है, ठीक। साक्षात्कार में सबसे ज़्यादा अगर प्रभावित करने वाली चीज़ है तो वो है उत्तर देने की कला।
उत्तर देने की कला ये सबसे ज़्यादा एग्जामिनर को प्रभावित करती है। जो अच्छे, बहुत अच्छे या होशियार हम कह लें बहुत अच्छे बच्चे होते हैं, वो क्या करते हैं, क्योंकि अधिकांश आपने देखा होगा जो आपका साक्षात्कार ले रहा है, जो आपका वाइवा ले रहा है, वो प्रश्न कहाँ से पूछता है, आपके उत्तर में से। तो आप ऐसा उत्तर दो कि उस उत्तर में से अगर प्रश्न आपसे करे तो आपको पूरी जानकारी होना चाहिए। तो अधिकांश जब भी वो प्रश्न करे तो ऐसा नहीं है, उसमें बिल्कुल आत्मविश्वास आपका लूज नहीं होना चाहिए, कॉन्फिडेंस बना रहना चाहिए और बहुत अच्छे से साक्षात्कार दो। उत्तर देने की कला एकदम स्पष्ट होनी चाहिए, सरल भाषा में और अच्छे शब्दों में उसे उत्तर दिया जाना चाहिए। ये थी हमारी मुख्य बातें कि हम प्रैक्टिकल के एग्जाम में कैसे अच्छे नंबर लाएं। शायद आपको समझ में आ गया होगा सारी बातें, जिसमें पहला था हमारा टाइमिंग, समय से पहुंचना है। दूसरा था फाइल वर्क, फाइल वर्क पूरी कर लें, कैसे बनाएंगे मैंने बता दिया पिछले वीडियो में। और इसमें अगर नहीं बनी है तो आप उसे थोड़ा थोड़े पेज उसमें ज़रूर लिख लें, एग्जामिनर ये देख ले कि हाँ आपने प्रयास किया है। कभी कभी क्या होता है कि एग्जामिनर देखता ही नहीं है, हाँ भाई ले आए रख दो वहाँ, ठीक है, तो कम से कम आपके हाथ में होंगी तो आपकी गिनती आ जाएगी, हाँ फाइल बनी हुई है। ऐसे ही फुल यूनिफॉर्म में जाएंगे आप, लेसन प्लान बना के ले जाएंगे, टॉपिक अपनी मर्जी से लेंगे, किसी की नकल नहीं करेंगे, जिस पे आपका फुल कॉन्फिडेंस हो वो लीजिएगा। तैयारी करके जाएंगे, बगैर तैयारी कोई एग्जाम नहीं देते हैं, तो तैयारी जरूर कीजिएगा। आत्मविश्वास कभी लूज नहीं होना चाहिए, बना रहना चाहिए। कोई गलती हो जाए तब भी आत्मविश्वास हमारा नहीं डगमगाना चाहिए। डेमो अच्छे से देंगे, शिक्षण कार्य अच्छे से करेंगे। ब्लैक बोर्ड एंट्रीज मैंने बता दी, ये सारी हैं, फिल करेंगे। प्रदर्शन बहुत अच्छा होना चाहिए, चाहे चार्ट से हो, मॉडल से हो, रियल ऑब्जेक्ट से हो, किसी से हो। साक्षात्कार में उत्तर देने की कला आपकी बहुत अच्छी होनी चाहिए। सबसे लास्ट बात आपकी रह गई, जब कुछ ना हो तो क्या करें, ठीक है। तो जब भैया कुछ नहीं है तो हम क्या करेंगे। देखिए प्रैक्टिकल की डेट जैसे ही आती है आपको दो चार छः दिन पहले ज़रूर पता लग जाती है। तो भैया हमारी यही सलाह है कि कुछ नहीं है तो आप उसकी तैयारी कर लें दो एक दिन में। अगर आपने कुछ नहीं बनाया, डेट आ गई, अपने कॉलेज चले जाइएगा, सर क्या क्या फाइल बनेगी, हम सर आ नहीं पाए, आप बता दीजिएगा सर हम बना लेंगे, तो आप बना लीजिएगा। उसमें फाइल नहीं बना पाते हैं किसी से बनवा लीजिएगा, ये भी ऑप्शन है। फाइल हम खुद नहीं बना पाते हैं, किसी से बनवा लो, लेकिन अपना फाइल वर्क तैयार कर लो। अब मान लीजिए आप वो भी नहीं कर पाए, एक दिन पहले पता लग रहा है, तो भैया जो जो दो दो पेज उसमें लिखे जाएं जैसे भी है तब तैयार करवा लो। फिर भी नहीं करवा पाते तो अगले दिन ऐसा नहीं है प्रैक्टिकल छोड़ दें, भैया प्रैक्टिकल देने जरूर जाएँ, ठीक है। एग्जामिनर के सामने या अपने साथ वालों की सहायता लेके या दो चार घंटे में वहाँ जितना कर सकते हो उतना अधिकतम करने का प्रयास करें। लेकिन कभी भी नेगेटिव ना सोचें कि हमारा गलत हो जाएगा, हमें बहुत ख़राब नंबर मिलेंगे, ऐसा ना सोचें। वाइवा बहुत अच्छे से दें, अपनी टीचिंग बहुत अच्छे से करें। नहीं रिकॉर्ड बना हुआ है, जो टीचिंग का रिकॉर्ड है, जो लेसन प्लान फाइनल वाले हैं वो बना लीजिएगा और अच्छे से वाइवा दीजिएगा, आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।